MSRTC कर्मचारी पिछले साल नवंबर से अपनी मांगों को लेकर हर्टाल कर रहे हैं। उनकी मांग है उनके विभाग को राज्य सरकार के अंतरगत बलाया जाए। और उन्हें सरकार राज्य सरकार के कर्मचारी का दर्जा दिया जाए। बॉंबे हाई कोट ने प्रदशनकारी करमचारीं से कहा था कि वो 22 अप्रेल तक ड्यूटी जॉइन कर लें। हाई कोट का आदेश आने के बाद राज्य परिवन मंत्री अनिल परब ने सभी प्रदशनकारी करमचारीं को भरोसा दिलाया था। कि अगर वो सुप्रिम कोट की डेड्लाइन से पहले ड्यूटी जॉइन करते हैं तो उनके खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया जाएगा। इसी बीच प्रदशनकारी करमचारी मुंबई में शरत पवार के घर सिल्वर ओक के सामने पहुंच गए और प्रदशन करने लगे। वहीं उन्होंने शरत पवार और सरकार के खिलाफ नारेबाजी शुरू कर दी। इस दौरान कई करमचारी में शरत पवार के घर पर चपल भीफे की। वहीं शरत पवार के घर हुए हंगामे की जाच मुंबई के ज्वाइन सीपी लॉइन ओर्डर करेंगी। सिक्योर्टी फेलियर और इंटेलिजेंस फेलियर की जाचप की जाए। खबरों में आगे बढ़ेंगे उतरप्रदेश सरकार के आपकारी राज्यमंत्री स्वतंतर प्रभार नितिन अगरवाल ने पेट्रूल की बढ़ती कीमतों पर कहा है कि international market में crude oil की बड़ी हुई कीमतों के चलते petrol diesel के दाम बड़े हैं क्या कुछ उनकी तरफ से कहा गया है आपको सुनवाते हैं एक पर पहले भी मुझे से ये पूछा गया है और मैंने उनसे कहा है कि petrol के दाम international जो crude के प्राइस है उसके उसके 49 होते हैं ऐसा नहीं है कि सरकार ने पेट्रोल के दामों में कमी नहीं करी है कमी भी हुई है लेकिन अगर crude का दाम बड़ेगा इंटरनेशनल का में उसके बड़ेगा तो मजबूरन उसी दाब से उसका इफेक्ट हर जगे आएगा हमारी देश में नहीं है हर जगे हर देश के उपड़ता है लेकिन मैं आपको कहना चाहता हूँ कि सरकार सजग है और आम जनको राहत देने के लिए जो भी कदम होंगे उठाएगा और आगरा में स्टीएफ लखनू और बहा पुलिस की बड़ी कारवाई देखने को मिली है जहां एक करोड सी जादा रुपे का गांजा पकड़ा गया है मुख्विर की सूचना पर ट्रक से लदे कपास में छुपा कर गांजा लाया जा रहा था तो बड़ी कारवाई से कहा जाएगा क्योंकि एक करोड सी जादा की कीमत का गांजा बरामत किया गया है जब्त लिया गया है अस्टीएफ और पुलिस की एक से कारवाई रही और इस कारवाई के दुरान टीम को बड़ी सफलता हत लगी है और धालपूर के रेलवे स्टेशन पर यात्रियों से टिकेट चेक कर रहे और उनसे पैसे एंट रहे एक फरजी टिकेट कलेक्टर को ग्रफतार किया गया है वहीं पकड़ा गया टिकेट कलेक्टर यात्रियों से टिकेट चेक कर उनसे पैसे वसूल रहा था वहीं यात्रियों की सूचना पर रेलवे स्टेशन पर तैना टिकेट कलेक्टर ने फर्जी टिकेट कलेक्टर को पकड़ कर जी आर्पी पुलिस के हवाले कर दिया जी आर्पी पुलिस पकड़े गाए फर्जी टिकेट कलेक्टर से पूस्ताच कर रही है कर दो जार बाइस को समय करीब बारा वजे हैमत कुमार टीशी रेल वेस्टेसन दोर पर दोरा एक व्यक्ति अजय पर्मार सुनौप सरी बनवारी सीन पर्मार जाती ठापर उमर 21 साल निवासी भामती पुरा जेला दोर पर को किसी व्यक्ति की सूचना पर छोटी लाइन पिले और चतिसगाड के मुख्यमंत्री बुपेश बगेल अंतागड विधान सभा के ग्राम अमाकड़ा में आयूजित उत्सव में पहुंचे यहां कारक्रम को संबोधित करते हुए अंतागड वासियों को अनेको सौगात दी गए उन्होंने कोईली बेडा अमा बेडा बांदे को तैसील का दर्जा दिया जाएगा ये कहा और साथी साथ वहाँ जिला सहकारी बैंक की स्थापना की जाएगा अनतागड और इसके लावा पंखा जूर के कॉलेजों में इसनात कोतर की कक्षाएं शुरू की जाएंगी मुख इसके अलावा कोईली बेडा में बालक छात्रावास नागर बेडा में प्री मेट्रिक छात्रावास और आमा कड़ा में बालक आश्रम शुरू किया जाएगा और बस्तर पुलिस की तरफ से आपरादिक तत्वों के खिलाफ लगातार कार्रवाई की जा रही है पिछले 24 घंटे में गांजा तसकरी के संबंध में दो आपरादिक प्रक्रणों में चार गांजा तसकरों पर कार्रवाई करने में और पिछले चार साल से फरार गांजा तसकर को पकड़ने में बस्तर पुलिस ने सफलता पाई है चौकी बकावंड को सुचना मिली थी कि कुछ गांजा तसकरों की ओर से उडिसा से जगदलपूर की ओर गांजा तसकरी की जा रही है सुचनापर चौखी प्रभारी बकावंड टुमनलाल डड़सेना के नितरत में टीम गठित कर इस कारवाई को अंजाम दिया गया सुचनापर चौखी प्रभारी बकावंड टुमनलाल डड़सेना के नितरत में टीम गठित कर रवाना किया गया था उक्त टीम के द्वारा दसा पाल शेत्र में एक मोटर साइकल में जो सवार वेक्ती हैं उनकी पहचान कर गेरावन्दी का रेट किया गया इस रेट कर रहे कि दावरान एक वेक्ती मौगे पर पकड़ा गया और दो अन्य फरार हो गया थे और इसमें बाद में पुना एक टीम रवाना कर उर्शा के सिमाद छेत्रों में जो हैं दो अन्य तसकरों को भी पकड़ा गया है और इस मामले में जो हैं तीन तसकर जिसमें से दो आरूपी और एक किसो बालक तीनों के गब्जे से जो हैं 25 किलोग्राम अवायद गांजा जो हैं बरामद किया गया है और वही कोर्बा में अपनी पदिस्थापना के साथ ही स्पी भोजराम पतेल की ओर से कम्यूनिटी पुलिसिंग के तहत अभिनव पहल की गई है जिसके तहत खाकी के रंग स्कूल के संग शिक्षिक सम्मान पुलिस तोहर की ओर से कारक्रम आयूजित हुए वहीं इसी कड़ी में 8 अप्रेल को स्पी की एक नई पहल पर जिलापुलिस की ओर से टीपी नगर इस्तित राजीव गांधी ओडिटोरियूम में कोटवार सम्मिलन और गुम मोबाइल वितरन कारक्रम रखा गया जिसमें अपने कारेशेतर में अच्छे योगदान करने वा अब बहुत खुश हूं और मैं साइवर सेफ वाले सब का सब का बहुत बहुत दन्यवाद लेती हूं कि सर ये मोबाइल दस अजार का है और दस अजार मेरे बहुत बढ़ा रखम होता है क्योंकि इसके लिए मैं बहुत परिस्रम की थी और बाबू का ओनलें पढ़ाई चल तो मेरे बहुत खुशी दग रहा है कि ये मुझे वापास हो रहा है और वही गोहाना के स्टीम आशीश वश्ट ने गाउं नूरन खेडा में अईरवेदिक डिस्पेंसरी बनवासा पीच्सी और सिविल अस्पताल का और चक निरिक्षन किया नूरन खेडा अईरवेदिक दॉट्टर बितेक सब्दा से ड्यूटी पर नहीं आ रहे थे बनवासा पीच्सी का स्टाफ भी देरी से ड्यूटी पर पहुंच रहा था SDM वशिष्ट ने नई डॉक्टर से ड्यूटी पर नहीं आने को लेकर जवाब भी मांगा और वहीं पीच्सी स्टाफ को समय पर आने के निर्देश दिये गए हैं HD वशिष्ट ने गोहाना सिवल अस्पताल में स्वास्ट कर्मियों की मीटिंग बुलाकर व्यवस्ता में सुधार लाने के निर्देश दिये हैं इसके साथी साथ गोहाना नगर परिशद ऑफिस में पहुँचकर नगर परिशद अधिकारियों के साथ शहर में हो रहे विकास कारे को लेकर बैठती जिसमें नुरन केड़ा पन्वासा जो पीयक्सी यह विए देगे उसके अनदर हम बहें और एसके लावाँ जो सिवी होस्पूल यहां के सिवी होस्पूल में आए समु साथ के साथ जो पॉलिक है उसके लिए प्रोपर जो अगर शब्लिक आए अगर कि ब्रेक बाद खबरों में स्वागते आप सभी का आगे बढ़ेंगे और अंबाला में हरियाना की शिक्षा मंत्री कवरपाल गुजर की अधेक्षता में जिला कस्ट निवारन समिती की बाठक हुई जहां पर अंबाला की जनता अपनी समस्या शिकायते लेकर पहुंची शिक शिक्षा मंत्री ने कहा कि शिक्षा विभाग के किताबों फीस और दाखिले से जुड़े जो भी प्राइबिट स्कूल आदेशों का उलगधन करेगा उस पर सक्त कार्रवाई होगी वहीं बैठक में अपनी शिकायते लेकर पहुंचे शिकायत करता हूं का ये भी कहना रहा कि आज उन्होंने मंत्री जी के सामने अपनी समस्याय रखी हैं जिस पर उन्होंने कार्रवाई की आदेश दिये हैं उन्हें उम्मीद है कि जल्द समाधान होगा मैं ने अपनी जिमिन 2021 मोची ती जिसकी पर इसित्य ती अभी दिसमबर में दिसमबर 2021 में तो मैंने नगर निगम में ये ताॉन प्लानिंग पर गया है ये टान फ्लानर मेरे यनम उसी बना कर देती क्रिशिगुमे की जिस्ती हो जाती थी उसके बाद मैं जब कि आपके अरिया तो कमेटी में आ चुका है दो साल हुए और अभी तक इसका सर्वे नहीं हुआ सर्वे ना होने की वज़ा से इसकी अडिसी देना संभव नहीं है जो अनुन मेरे को निक्के दिया है तो मंतरी जी गाने लगे अभी इसकी जांच करवाएंगे नगर पालिकाम सब्सक्राइब जाना या आपका काम सब्सक्राइब करवाएंगे देखिए ऐसा है कि इस प्रकार से समस्य आती है अब वैसे तो ने तिक दिरिश्टी से पहले भी सहीं था यह आप किसी को कैसे बात देख सकते हैं कि महां कितने लेकिन ऐस ता समाज में कुछ बुराई है औ और कुछ लोग अपने स्वार्थों के लिए जाधा पैसे कमाने के लिए इस प्रकार की गल्थ प्रेक्टिस करते हैं तो जैसे जैसे अब ही फीस का मामला था तो क्रोना के बाद अब कुछ लोग मिले थे जिन्नों गया कि फीस काफी ज़्यादा बढ़ाई दी उसका तो यह भी करना था कि दो गुणा भी कर दी हूँ तो उसके बाद ही हमने एक नियम बनाय दिया गया पांच परसेट से ज़्यादा प्रीस बढ़ाई नहीं सकते हैं तो जैसे जैसे समस्यात थी हूँ उससाब से कारवई करते हैं और वही करनाल के गाउं हरी सिंग पूरा में चोरों ने मकान में रखी अलमारियों और संदूक के ताले तोड़कर 45-45 सोना और डेड़ किलो चांदी से बने आभूशनों पर हाद साफ कर दिया इसके साथ ही चोर 50-60 हजार रुपे की नगदी लेकर भी फरार हो गए घटना के समय घर में तीन महिला आएं थी और तीनों ही वादात के वक्त सो रही थी चोरों ने पहली मंजिल पर सो रही बुज़र्ग महिला के कमरे में सबसे पहले चोरी की जिसके बाद चोर अन्य कमरों में भी चोरी कर फरार हो गए कर दो जात में पहले तीनों है तुरी का देखो भी उसकी इन्वस्टिगेशन चल भी है जो भी लगगरा है कि उपर चट के रस्ते वह उंतर आया राच को परिवार अंदर सो रहा था जिए ज़य को एक उरी को फोई टानी उपने बेटरूम्स में सो रहे थे ज़ा है मेरे माता जी वही थी बाड़े में वहां से अमको उठागी लाई जेवर और पैसे जोड़ी होगे लड़ता तो वैसे भी जा रहा था अच्छा जी आर जो गर 15 से उपर सुन तो 15 तोड़े से उपर सुनना था और वह 36 गड़के कोंडा गाउं में राष्टी राजमार्ग पर सड़क हाथसे में युवक की मौत हो गई वहीं दू अन्ने लोग घायल हो गई जानकारी यह है कि जगदलपूर से आ रही कार ने परताल में भरती कराया और चैत्र नवरात्री पर उत्सा पूर्वक मानते हुए पहली बार सर्व हिंदू समाज की महिलाओं ने शहर में भब 120 फीट लंबी चुनरी की रैली निकाली और इस रैली में महिलाएं विरांगना की रूप में दिखी इस दोरान भगवा पाफबांदे महिलाओं ने दंतेश्वरी मंदिर प्रांगड से शहर के मुखे मार्गों से रैली निकाल दंतेवाडा के लिए प्रस्थान किया आपको बता दे कि रैली मार्ग पर जगा जगा लोगों ने महिलाओं पर पूल बरसाय कही जगाओं पर तमाम समाजों और अगठन ने उनका स्वागत भी किया एक आस्था और विश्वास के साथ आज हम चुन्री यात्रा 108 मिटर लंबी चुन्री लेकर के दंतेश्वरी मंदिर प्रांगड जगदलपूर से प्रारंब कर रहे हम अपनी यात्रा और यहां से कुछ दूरी पैदल चल करके उसके बा फिर हम वहां में पहुचेंगे दंतेवरा और वहां पर लगभग पांचे किलोमेटर अपन पैदल चल करके माता जी को चुन्री अर्पित करने जाएंगे और वहीं कुंडा गाउं में विश्व बंजारा दिवस के मौके पर आठ अप्रेल को बंजारा समाज के लोगों ने कुंडा गाउं के ब्लॉक फरस गाउं अस्पताल में मरीजों को फल का वितरन कर बंजारा दिवस मनाया साथी साथ मरीजों के जल्द स्वास होने की कामना भी की इसके बाद समाज के लोगों ने फरस गाउं ब्लॉक के बेल भाटा गाउं में कारक्रम इस्थल पर संतसेवा लाल महराज और याडी मेरा मा के चाया चित्र पर दी प्रजलित कर कारक्रम की शुरुआत की उसके समाज की लोगे कत्रित हो के मनाते हैं उसी परिपेक्ष में आज हमारे फरसगाउं ब्लाग के ग्राम बेल भाटा में विस्व बंजारा दिवस कारेकरम का आयोजन किया गया है इस टाप को करमचारियों को केला फल और हद्रपदार का वितर्ण किया गया उसके पस्याथ बे धर्मगुरूसन सेवालाल महराज एम्याडी मेरामा की प्रतीमा पे पुजा अर्चना के पस्चात हम आज यहां पर एकत्रित होकर विस्व बंजारा दिवस्ता कारेकरम का अब समापन की गोड़ अग्रासर हुरे है और 36 गड़ में देश की सीमाओं पर अपनी जान हतेली पर रखकर हिंदुस्तान की रख्षा करने वाले 20 जवान अपने सेवा काल को पूरा कर गाउं वापस लोड़ता है तो परिवार दोस्त रिष्टिदारों की खुशी का ठिकाना ही नहीं रहता इस तरह का शुब अफसर बालोद जिले के ग्राम भोतली में उस वक्त नजर आ हवल्दार सेवा से रिटायर होकर अपने गाउं पहुंचे उनके वापसी पर पूर्वसैनिक संग बालोद और गाउंवालों ने उन्हें गले लगाया आतिशबाजी की और पूल मालाओं से उनका स्वागत किया आपको बता दे कि हवल्दार सोन प्रकास हिरवानी 2005 में भा पारती सेना में रहते हैं जम्मू पंजाब चीन बॉडर जहासी जम्मू कश्मीर में अपनी सेवाएं कि बहुत ही अच्छा पाहला है जो जन जगरुपता वरिष्टा दिकारियों के निदेशन में अभी गाउंगाउं में जन जगरुपता प्लीस टिंग पहुंच कर रही सब्मान करते हैं यह बहुत ही अच्छा सरानी प्रसाचन और प्रसाचन के तरफ से भी उनका सम्मान करना चाहिए और देगे शिक्षित समाज ही मौजूदा परस्तियों में समाज की देशा और दशा बदल सकता है शिक्षा के साथ संसकार का हुना भी बहुत जरूरी है इस काम को बहुबी एकल पाउंडेशन कर रहा है आगामी 10 अपरेल को कानपूर के गणेश शंकर विध्यारती मेडिकल कॉलेज सभगार में एक शाम एकल के नाम से एक कारिक्रम का आयोजन होगा जिसमें प्रख्यात गीतकार और कभी मनोज मुंतशीर अपनी प्रस्तुती देंगे एकल पाउंडेशन के कानपूर चाप्टर के सरक्षक गोल्डी मसाले के प्रबंध नेदेशक सुरेंदर कुमार गुपता ने बताया कि ये आयोजन कानपूर चाप्टर से जुड़े सहयोगियों के सम्मान में आयोजित किया जा रहा है कानपूर चाप्टर की महिला विभाग की सचिफ देविका मुखर जी ने बताया है कि एकल विध्याले में संसकार परक शिक्षा के साथ साथ भारती संस्कृती के महत को समझाने में बहुत ज़ादा जोर दिया जाता है इस कारेक्रम की जानकारी देने के लिए एक प्रेस कॉंफरेंस ही की गई इस्थानी मेरिकल काले सवागार में बहुत विख्यार प्रख्यार मनोज मुंतसिर जी कानपूर प्रतम बार पर बना रहे है हमारा जो यह एकल भी प्याले कानपूर चेप्टर है इसके अंतर तरह लगवक 30,000 बच्चे यह 1048 स्कूलों के माद्यम से सिख्छा और संस्कार का प्रशार कर रहे है आप सबीसे मेरिदन है कि इस अलोकिक आनंद को लेने के लिए कुना बदा रहा हूँ कि इस तारिक साइन काल पांच मुझे मेडिकल काल इस सवाकार में आपके बूद बदा रहे हैं को रोड़ा महमारी के चलते हैं पिछले दो साल से कानपूर आयएटी में अंतराग्ण बदा रहे हैं करनी सम्मिलन नहीं हो सका था लेकिन इस बार पिर से उसी रूप में अंतराग्णी का भवे सम्मिलन का शुभारम शुक्रवार को आयाइटी में हुआ इस दिन इस तीन दिन के अंदर आंतरागनी सम्मिलन में विभिन कारक्रम आयूजित किये जा रही हैं जहां खास तोर पर एल साथ में कभी सम्मिलन का आयूजन आकशन का केंद्र रहा यहां आये हुए प्रसिद कभीयों को छात्रों ने भुके भीट कर उनका स्वागत किया वहीं सबसे पहले अपनी आवाज से कपिल शर्मा शू के स्क्रिप्ट राइटर कभी एकाग्र शर्मा ने सभी का दिल जीत लिया जहां लोगों ने उनके हासे व्यांगों को सुनकर वो जमकट ठाके लगाते हुए नजर आये सभी ने तालिया भी बजाए और वहीं हिंदी गजल के श्चेत्र में अपनी पहचान रखने वाले सोनजूपा विशाल जो की बदायूं से हैं उन्होंने अपनी गजलों से समा बांग दिया साथी साथ कभी सुदीब भुला एक अद्बुद व्यंकार और हासे कभी हैं जिन्होंने अपनी चुतीली और मजाखिया शेली से सब को रिजाया तो वहीं अपने अंदाज में रेश के वीर सपूतों को भी याद किया अंत में जिसका सब को इंतिजार था वो गजलकार और शायर प्रसिद अजहर इकबाल के आते ही तालियों की गडगड़ार से हौल गूंज उठा और साहित संस्क्रती से अगर आज की बच्चे जड़ती है तो यकीना आप ज़िश में करांकि किसी भी पॉंट अगर जड़े है तो देसे जड़े होते हैं तो जिन्दीगी को जो रूखापन जो होता है जो नेरस नहों होती है वो आर्ट वापस करती है इन से सब्सक्राइब जोड़े रहेंगे तो अब जिन्दीगी पर तुछ रपने रहेंगे और उतरप्रदेश पुलिस बहतर और दुरुसर कानून विवस्ता बना रखने का दम भर रही है साथी साथ अपरादियों पर भी कानूनी नकेल कसने की तमाम तस्वीरे भी सामने आ रही है तो वहीं कानपूर देहाद की एक्टिव और मुस्तायद पुलिस ने ऐसा कारणामा कर दिया जो इस समय कानपूर देहाद पुलिस को सुर्खियों में ला दिया है मामला पुलिश्य कारूराई का है जिसमें कानपूर देहाद पुलिस ने हाई स्कूल के नावालिक छात्र को मिनी गुंदा एक्स की गंबीर धारा का मुस्रिम बना दिया है दरसल मामला 3 अप्रेल 2022 का है जब एक दबंग युबक की छेड़ खानी से परिशान होकर एक छात्रा ने जहर खा लिया था और पुलिस की लापरवाही के आरोप के चलते छात्रा ने अपनी जान देने का कदम उठाय था जिसमें आरोप राजपूर थाना इंचार्ज कपिल दूपे पर लगाया गया था जिसमें पुलिस अधिच्य मोदे के दोरा जाज कराई जा रहे हैं जाचु उपरांत रिपोर्ट उनकु बात प्रिशित की जाएगी और इनी खबरों के साथ ही फिलाल इस बुलेटिन में बस इतना ही आप देखते रहे हैं ये नेटवर्क टैन जय है